सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि Data roaming kya hai और Data roaming को अपने मोबाइल में ऑन रखना चाहिए या फिर ऑफ रखना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो Data roaming को ऑन या ऑफ करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पर आपको कनेक्शन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर लीजिए। और अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क का, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपको Data roaming का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर ये ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आपको एक सर्च बटन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है Data roaming, और वो ऑप्शन जहाँ पर भी होगा आपके सामने आ जाएगा। तो इसको ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ से आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल आ जाता है कि Data roaming है क्या और इसको हमें ऑन रखना चाहिए या फिर ऑफ। तो आसान भाषा में कहूँ तो Data roaming एक ऐसा फीचर है जो आपको अपने घर से दूर जाने पर ऑन करना पड़ता है या फिर ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। घर से दूर जाने का मतलब है कि आप अपने राज्य से कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर अपने देश से बाहर जा रहे हैं। तो जब आप अपने राज्य या देश से बाहर जाते हैं तो वहाँ पर आपका जो मोबाइल नेटवर्क है ना, वो प्रॉब्लम में आ जाता है, मोबाइल नेटवर्क आता ही नहीं है कई बार। तो वहाँ पर आपको Data roaming on करना पड़ता है और Data roaming जैसे ही आप ऑन करते हैं तो आपका जो सिम प्रोवाइडर है, चाहे एयरटेल है या जियो, वो आपको नज़दीकी किसी टावर से कनेक्ट कर देता है ताकि आप आराम से नेटवर्क कनेक्ट कर पाएँ और डेटा चला पाएँ या फिर किसी को कॉल कर पाएँ। तो सिंपल भाषा में Data roaming का यही काम है। अब अगर बात करें Data roaming को ऑन रखना चाहिए या फिर ऑफ, तो अगर आप अपने घर पर रहते हैं तो आप कोशिश कीजिए कि Data roaming को ऑफ रखिए, लेकिन अगर आप कहीं बाहर जाते हैं तब आप इसको ज़रूर से ऑन कर दीजिए ताकि आपको अच्छी कनेक्टिविटी मिल सके और आपका नेटवर्क लॉस्ट ना हो। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे कि Data roaming kya hai और इसको ऑन रखना चाहिए या फिर ऑफ। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।